नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत है दोसों सनी देब ने उठा लिए धनुश अब आपके जून काल में खुशी आने वाली है जिया दोसों आपको बता दें कि याश्यो में आपका पाश्वाप लटने वाले हैं आपके जून काल में कई बड़ी आउंटे खड़े हो जाएंगे यूँ कि हैं तो आप खुशी से जूम उठेंगे जिया दोस्तों वीडियो अती महत्पुन है इसलिए आप इन्हें चुपके शे एक बार जरूर देख लीजिएगा शुरू से लेकर अंत तक देखिए का क्योंकि बड़ी ही महत्पुन जार करनता तक देख लेंगे तो दोस्तों यह वीडियो आपके लिए वर्दान शेक करम नहीं होगा क्यों दोस्तों आपको बिता दें कि दुख और शुक भाई-भाई होते हैं कभी मनिशों के जोन में दुख भी रहता है जो दोस्तों और यह शुक का शंकेत कर रही है यह दोस इन में अब शर्वी मेरपूं जाने करी को जाने के कव्यानेवाले शो हमें जो गराओ की इस्तती बन रहा है इनके शाहत को आपको कौनसी जित्रों को लेकर शाव दहने रहूंगे कौनसी कारी आपके लिए भागी चलोंग और किन-किन जित्रों में कारीकर्ष आपको सब्सक्राइब करें तो आई दोसों वीडियो को प्रारम करते हैं शुरुआत करते हैं भगवान श्रीकिष्ण की एक बहुती अच्छे ग्यांशे दोसों एक बार एक राजा था वाजबी मंदिल जाता था तो दो भिखारी उसके दाएं और बाएं तरफ बैठा करते थे दाइं तरफ वाला कहता था कि हे इश्वर तुने राजा को बहुत कुछ दिया है मुझे भी दे दे तो बाइं तरफ वाला कहता था कि हे राजा इश्वर ने तुझे बहुत कुछ दिया है मुझे भी कुछ दे दे दाई तरफ वाला विखारी बाई तरफ वाले शेक कहता है कि इश्वर शे मांग वो शबकी सुने वाला है बाई तरफ वाला जवाब देता है चूप कर मुर्ख एक दिन राजा ने अपने मंत्री को बुलाया और कहा कि मंदिर में जो दाई तरफ विखारी बेड़ता है वो हमेशा इश्वर से मंगता है तो अवशी इश्वर की सुन लेगा लेकिन जो बाई तरफ बेड़ता है वो हमेशा मुझे ही मांग करता है तो तुम एशा करो कि एक बड़े शे बरतर में खीर भर कर उश में श्वर्न मुद्रा डाल दो और वह उश को दे जाओ मंत्री ने शाही किया और अब वह विखारी मज़े में खीर खाते काते दूसरे विखारी को चिड़ाता हुआ बोलता है कि हट बड़ा भगवान तुझे देगा या देख राजा से मांगा और मुझे मिल गया खाते काते जब इसका पेट भर गया तो दोस्तों वह विखारी ब वेशाही बेठा है और दाई तरफ वाला विखारी गायब है राजा चौकर उशे पूझा कि क्या हुआ तुझे खीर से भराबरतन नहीं मिला विखारी ने बोला जी हां मिला था बहुत ही श्वादिष्ट खीर थी मैंने खूब पेट भर कर खाई राजा बोले तो फिर क्य श्कुरा कर बोला अवश ही इश्वर ने उशे देही दिया जिया दोसों क्योंकि दोस्तों उस बरतन में श्वर्न के मुद्राएं भी थे जो की अंदर में थे वह पाकर वह भिकारी वहां से चला गया और वह जाकर अपने जुनकाल में बहुत यच्छी जिनकी जीने लगे ख़वान पर जो भी व्यक्ति विश्वास रखता है उन्हें भगवान अवशी देता है तो दोस्तों या कानेश हैगे आपको अपने जुनकाल में शिक मिले हो भगवान पर भर्षा हुआ तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा चाल लाइक ज़रू करें और इनके लिए कम विच में हम् आपको बघवान श्रुन dough to a youth thatने के से जिनम घमार थे लिगे ? यह भी से आपके जनकाल में बबढ़ा बड़ा चमतकार होने वाले हैं रोके हुए काम शमेप पर पूरा होने वाला है जी दोसों गरा इस्तिती आपके लिए भगवान शुनदेप बहुती अनुकूल करने वाले हैं जिनसे दोस्तों लाब के मोके आपके घर परिवार पर बढ़ेगा जी दोसों घर के बड़े बुजुरुक की शला हुआ फिर मार शुबह शुबह कोई शुबह समचार आपको मिल सकता है क्योंकि भगवान शुनदेप के आगमर्शे पहले आपके जुनकाल में यह घटनाई तो होकर रहेंगी जो कि दोस्तों आपको अगले 24 घंटों के अंदर पता चलेगा जिए दोस्तों इस वजशे कई महत्पुन नि शुबह करने वाले हैं अपनी दिंचरिया और कारी प्रणाली में कुछ परवर्तन लाएं इस यह आप श्रकारत में परेडाम हाशिल कर शकते हैं दोस्तों घर में कोई मांगली कारी के आयोजन शमंदी और जनाएं भी बनेंगी भगवान शुनदेप का शिरबाशी आप श भी को बता दें कि भगवान शुनदेप के शिरबाश आपके चुनकाप में जोबी परेशानियां से नहीं हैं वह परेशानियां होने वाले हैं और उनमें आपको बहुत यह बहुत हैत्छा अधंड़ा मिलेगा जनमें आगर आप चलेंग दो llegó सो यकीन मानिये आपकी मंजि अधिक विश्वास रखना आपको कोई भी निर लिलने में बल परदान करेगा ये दोस्तों और यश्मी आपका हर निरले शही होगा कि वो दोस्तों आपके उपर भगवान शुन्देव का अश्रुबाद रहने वाले हैं ये दोस्तों लोगों के शाथ मेली मिलाप के लिए य उनके लिए आप शमय निकालें और अपना दाइरा बढ़ाएं इसे दोस्तों कुछ नई जानकरियां तथा उपलगदियां आपको हाशलोंगी आप तनाव मुक्त तथा उर्जावान यश्मी महशूस करने वाले हैं आपको बता दें कि बगवान शुन्देव के श्रुबा भरा माहौल रहेगा जिए दोस्तों आने वाले शुमी में भगवान शुन्देव के श्रुबाद से समाजिक अत्वाराय नितिक गतिद्यों में भी अपना रुची बनाएं प्रवावशारी लोगों के शाथ आपके लाबदाएक शमंद भी अस्ताफित होंगी आपको बता दें कि जो लोग अपने जिवनकाल में बहुत ज़्यदा परिशान है दोस्तों याश्मी आने वाले तीन दिनों के अंदर भगवान शुन्देव के शब्षे खाश मंत्र ओम शाह शंचराय नम्ह का जाप करें जिए दोस्तों आने वाले तीन दिनों में आपको शुबर करना है दानपून करना है इसे दोस्तों भगवान शुन्देव आपके उपर हमेशा किरपा बर्शाते रहेंगी दोस्तों आने वाले तीन दिनों का जो शमय होगा अधिकतर शमय घर परिवार कि शुक्षिवदा शमन्दी वस्तों की खरिदारी में भी शमय वहतित हो जाए शमाएंगे कि दोस्तों सब भगवान शुन्देव का ही आशिरुबात है जो कि आपकी जुनकाल में इतनी बड़ी खुशकब्रियां आप शुबी को मिल रही है नहीं नहीं उसनाएं और कारियों के परती आपकी रूची बढ़ने वाली है जो दोस्तों भगवान शुन्द आने वाले ही जुमने वाले ही को दोस्तों आने वाले में ए व्यज्ञी बाघवान शुदेव चुदार कार्यों बेर दोर्ति में कुलता मिलि बच्चों के साथ बैटकर उनकी пожष्ट का श्मधायों का उनकी खुशी और आत्मबल बढ़ेगा तो दोस्तों जरूर आप इन पर ध्यान दें बगवान श्रिंदेब यही चाहते हैं कि गर परिवार में मिल बैठकर कोई एग्जा कार्यव स्वे पर पूरा होने से मन आपका बहुत प्रस्वर रहेगा तो आपके अंदरा की एग्जा यहीश में पूरा होने वाला है भगवान शनिदेव के शिर्वाश्य आपके जुनकाल में ऐसे खुसी आएंगी कि दोस्तों आपने इन्हें कभी शबने में भी नहीं सोची होंगी हम आपको बता दें कि अगर आपको भगवान शनिदेव पर विश्वाश है तो दोस्तों इस वीडियो को एक प्यारा तीन दोनों में भगवान शनिदेव के शिर्वाश आपके परस्तियों में बहुत यदा शुदार होगा और तुरंत ही फैसला लेने के लिए आप तयार रहेंगे और आप शबी कारियों को शमय पर शंपन कर देंगे कुलू मिलाकर कहें तो शमय आपके लिए भगवान शनि शुबरी लेकर आ रहा है आए के शाथों में भी इजाफा होगा अले से छोड़कर दोस्तों पूरी उर्जा वफिरात मिश्वास से अपने कारियों के प्रती शमर्द पित रहें किसी मनुन अस्तल पर जाने का भी प्रोग्राम बनेगा शातिसा दोस्तों आप शबी को बता आएगा लेकिन दोस्तों कभी भी आपको इसके उपर कोई गलत कदम नहीं उठाना है अगर आपको मने परिशान हो तो दोस्तों वश्च में आपको कोई बीस नहीं लेना है क्योंकि यह जो कारत हैं आपके ज्वेश कर देंगी नोगंधार की हो जाएंगे और आपकी जोबी कारे हैं जिसके लिए आप बहुत ज़्याद नितिजार कर रहे हैं दोस्तों उनमें आपको इश्रुबलता की प्राप्त होगी पारवरिक श्रुदेश्यों के बीश समाजी से बना रहेगा यह में लव लाइफ के लिए श्रुमी बहुत ज़् प्रहेज करें क्योंकि यह में भगवान श्रुदेव का अश्रुबार अगर आपके शाथ है तो किसे चित का आप चिंता ना करें किसी के लिए प्रिशान ना हो जिए दोस्तों